Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. तो आज है ट्यूसडे और सुबह के बज रहे हैं ठीक 7 और मैं हूँ किचन में नाश्ता बना रही हूँ। आज जाना है इनको ऑफिस, तो मैं फटाफट से जो है ना सुबह पहले नाश्ते पे लग गई। तो आज नाश्ते पे बन रहा है कद्दू की सब्ज़ी और पूरी। और यहाँ पर मैंने जो है सिंपल सी कद्दू की सब्ज़ी को जो है फ्राई कर दिया है। तो कद्दू की सब्ज़ी मैं मोस्टली लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में कुछ सब्जियां बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती हैं। तो बस यहाँ पर मैंने सिंपल से कद्दू को फ्राई करके उसमें बेसिक मसाले डाल दिए हैं। एंड अब इसको जो है ना मैं धीमी आंच में करके और इसको ढक के पकाऊंगी। तो तब तक जो है मेरी सब कद्दू की सब्ज़ी बनके तैयार होगी। उतनी देर में मैं चली गई हूँ रूम पे। तो अभी सब सो रहे हैं, मैंने किसी को भी नहीं उठाया है। तो यहाँ पर जो है मैं इस रूम की बेडशीट वगैरह चेंज कर रही हूँ, क्योंकि 3-4 दिन हो गए थे रूम की बेडशीट जो है चेंज नहीं की थी। तो यहाँ पर वंशिका जो है अपनी क्लास करती है, ऑनलाइन क्लास। तो बस यहाँ पर मैं फटाफट से पहले रेडी कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैं सब कुछ बिछा दूंगी ताकि वंशिका उठे, नहाए धोए एंड अपनी क्लास के लिए जो है रेडी रहे। तो उसका बैग, उसकी टेबल सारी रखने की जो जिम्मेदारी होती है ना वो मेरी होती है, क्योंकि बच्चे जो है ना उठने के बाद सिर्फ और सिर्फ टाइम पास करते हैं। उनको सिर्फ लगता है कि हम टाइम पास कर लेते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने कर दिया है रूम सेट। और जब तक मैं ये सारे काम कर रही थी वंशिका के पापा भी उठ चुके थे। तो अब मैं चली गई हूँ दोबारा से किचन में और अब जो है मैं बनाऊँगी पूरियाँ फटाफट से, क्योंकि मुझे जो है टिफ़िन पैक करना है इनका। तो ऐसा होता है कि जिस दिन टिफ़िन पैक करना होता है ना उस दिन थोड़ा सा ज़्यादा काम बढ़ जाता है। तो यहाँ पर बस मैंने फटाफट से पूरियाँ बना के रख ली हैं, अब इन्हें फटाफट से मैं फ्राई कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं करूँगी एक एक करके पूरियाँ फ्राई। तो कुछ पूरी जो है फूल रही थी, कुछ फूट रही थी। कभी कभी जल्दीबाजी में ऐसा ही होता है ना, तो पहली रोटी और पहली पूरी तो मुझसे कभी भी सही नहीं बनती है, तो ये तो बिल्कुल गारंटी होती है इस चीज़ की। तो यहाँ पर मैंने फटाफट से जो है पूरियाँ भी बना ली है एंड उसके बाद मैं करूँगी इनका टिफ़िन पैक। और इतनी देर में जो है ना बच्चे भी उठ गए थे, क्योंकि उनकी भी क्लास होती है। तो मैं सोचती हूँ कि उनकी क्लास होने से पहले उनको नाश्ता वगैरह करवा दूँ। तो यहाँ पर मैंने इनकी पूरियाँ रख दी है और मैंने फॉइल पेपर में रखी हैं। एक बार मुझे याद है मैंने आपको बोला था कि फॉइल पेपर मत यूज़ कीजिए, लेकिन ये जो फॉइल पेपर है ना ये कहीं से आया है, तो बस मैं इसको इसीलिए यूज़ कर रही हूँ, ये मैंने खुद से नहीं ख़रीदा है। तो बस यहाँ पर मैंने टिफ़िन में रख दिया है पूरियाँ और साथ में मैं 1-2 पीस जो है ना आम के अचार भी रखूँगी।
और उसके साथ मैं रखूँगी थोड़ी सी दही। वैसे तो मैं रायता बनाती हूँ बट अभी खीरा और बूंदी कुछ भी घर पे नहीं था तो मैंने सिंपल सी दही रख दी है और थोड़ा सा जो है अच्छा लगता है पूरी के साथ। और यहाँ पर मैंने एक टिफ़िन में पैक कर दिया है कद्दू की सब्ज़ी को और साथ ही थोड़ा सा जो है काला नमक मैं अलग से रखूँगी फॉइल में, क्योंकि अगर मैं दही में डाल दूँगी ना तो जब तक ये खाएंगे दही खट्टी हो जाएगी और फिर वो अजीब सी हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है इनका टिफ़िन पैक एंड अब पानी की बॉटल एंड टिफ़िन को ले जाके मैं रख दूँगी टेबल पे, तो जब ये जाएँ तो भूले नहीं अपना सामान ले जाना। तो बस उसके बाद मैं फटाफट से भाग के गई रूम पे एंड इनकी जो टी शर्ट थी इस पर मुझे प्रेस करनी थी, क्योंकि टी शर्ट जो है ना जो इनको ले जानी थी उस पर प्रेस नहीं हुई थी।
हेलो Everyone, good afternoon. तो आज है मंगलवार और दोपहर के बज गए हैं ठीक 12 एंड दोपहर के 12 बजे जो है मैं हुई हूँ फ्री। अभी तक वंशिका एंड वेदांश की ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, तो बस अभी अभी दोनों की क्लासेस ख़त्म हुई है। एंड जैसे इनकी क्लास ख़त्म हुई है ना, मैं आ गई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। तो आज जो है मॉर्निंग से चाय नहीं पी और इनके साथ बैठे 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 ना नींद सी आने लग जाती है। मतलब वंशिका के साथ तो मुझे ज़्यादा नहीं बैठना पड़ता है, बट वेदांश के साथ मुझे पूरा बैठना पड़ता है जब तक उसकी क्लासेस ख़त्म नहीं होती है। तो मेरी ड्यूटी भी 9 बजे से और 12 बजे तक बिल्कुल उसके साथ बैठने की होती है। तो बस जैसे ही क्लास ख़त्म हुई मैं सीधा किचन में भाग के आई। मैंने कहा सबसे पहले अपने लिए चाय बनाती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में भी नहीं पी है, तो थोड़ी सी नींद भी आ रही है तो नींद भी चली जाएगी। तो मैं अपने लिए बनाऊंगी चाय एंड वेदांश और वंशिका के लिए बनाऊंगी मैं दूध, क्योंकि इन लोगों ने मिल्क भी नहीं पिया है, तो अभी ये लोग मिल्क पियेंगे। और अब मैं थोड़ी सी फ्री हुई हूँ एंड आज जो है वंशिका के पापा गए हैं ऑफिस।
भी दर्द हो रहा है।
जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ट्यूसडे एंड वेडनेसडे 2 दिन जो है इनके ऑफिस होता है, वो शाम को आएंगे। तो बस फटाफट से अपने लिए चाय बना लेती हूँ एंड उसके बाद दोपहर के लंच का टाइम हो जाएगा। और आज लंच की भी मुझे ज़्यादा टेंशन नहीं है, क्योंकि मॉर्निंग में आज जो है मैंने बनाया था पूरी एंड कद्दू की सब्जी।
मम्मा
तो पूरी जिस दिन खाओ ना उस दिन काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है। तो बस अभी आज मुझे तो कुछ नहीं करना है लंच, बच्चे जो भी खाएंगे मैं उनके लिए दोपहर में बना दूंगी।
मैं तो कैमरा खाऊंगा।
और जैम रोल वेदांश की फरमाइश अभी से आ गई है, जैम रोल खाऊंगा मैं।
और मम्मा
क्या हो गया?
मम्मा तो इधर चलो, मैं
चलो डाल रही हूँ ना, चलो अंदर तो लेटो, मैं डाल रही हूँ।
ठीक है।
और उसकी ना आंख में दर्द हो रहा है वेदांश की, क्योंकि बहुत देर तक मोबाइल देखने से और लैपटॉप देखने से आप बच्चों की आईज में प्रॉब्लम हो ही जाती है।
पेशेंट है डॉक्टर,
लो खोलो,
मम्मी डॉक्टर है।
देखो मेरे पैर, हाँ ढंग से लेटो दोनों। इसमें हैवी।
अरे आपने तो डाली भी नहीं है। अरे ड्रॉप तो है, तुमने ना ये इसमें पूरी खत्म कर दी है, मेरे को लग रहा है अभी तक इसमें डालना था अंदर वाले ड्रॉप्स। आंख में ऐसे मत।
वो शाम के बज चुके हैं ठीक 4:30 और आज लाइट बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा आज जो है ना लाइट जा रही है आ रही है। तो कम से कम 6 से 7 बार ऐसा हो गया कि लाइट जा गई फिर आई फिर गई फिर आई। तो बस इसीलिए मैं थोड़ा सा दिन में आराम भी नहीं कर पाई। तो बच्चे जो है ना अभी देख रहे हैं टीवी एंड मैं आपको आज दिखाने वाली हूँ अपनी कुछ shopping जो कि मैं जब अभी हरिद्वार गई थी तो वहाँ से करके लेकर आई थी। तो कुछ मुझे गिफ्ट मिले थे एंड कुछ मैंने shopping की और कुछ ज्वेलरी ख़रीदी थी, लाइक बैंगल्स वगैरह मैंने कुछ ख़रीदे थे। तो वही मैं आप लोगों के साथ जो है अभी शेयर करने वाली हूँ कि मैं क्या क्या ख़रीद के लेकर आई हूँ। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाती हूँ, उससे पहले मैं फ़ोन को सेट कर देती हूँ ट्राईपॉड में, फिर आपको दिखाती हूँ। तो मैं बहुत टाइम से चाह रही थी आप लोगों के साथ अपनी चीज़ें शेयर करना, आप लोगों को दिखाना, बट मौका भी नहीं मिल पा रहा था मुझे। और मुझे ना कुछ याद भी नहीं रहता है ये सब चीज़ों का, और जिस समय याद आता है उस टाइम पे मैं बिजी रहती हूँ, इधर उधर कुछ काम कर रही होती हूँ। तो मैंने सोचा आज अच्छा मौका है, आज आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ मेरे पे क्या क्या कलेक्शन है और मैं क्या क्या shopping करके लाई हूँ वहाँ से। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने ख़रीदे थे ये कड़े, और ये मैंने हरिद्वार से ख़रीदे थे ग्रीन कलर के, ये देखिए। तो ये डेली यूज़ के तो नहीं है क्योंकि इसमें नग लगे हुए हैं और कभी कभी के लिए अच्छे हैं या कुछ किसी भी फंक्शन या पार्टी के लिए। तो ये ग्रीन कलर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, तो पहले मैंने ये ग्रीन कलर के अपने लिए कड़े लिए थे। और उसके बाद एक और कड़े का मैंने फिर से पेयर लिया, वो भी ग्रीन ही कलर का है। ये देखिए कुछ इस तरीके के हैं ये देखिए। तो इनमें से दो तो मैं पहन चुकी हूँ एंड ये दो बिल्कुल न्यू रखे हैं, ये नहीं मैं पहनती हूँ, थोड़े से हैवी हैं। और ये सारे जो भी आपको मैं दिखा रही हूँ ना, ये कांच के बैंगल्स हैं क्योंकि मुझे मेटल सूट नहीं करता है, मैं मेटल के कभी भी नहीं पहनती हूँ। तो बस ये कांच के हैं और काफ़ी हैवी हैं और टूटेंगे भी नहीं जल्दी से। एंड ये वाला भी मुझे ग्रीन कलर ही पसंद आया, इसीलिए मैंने जो है ना इस बार सबसे ज़्यादा ग्रीन कलर की shopping की है। और कैसे हैं ये मुझे ज़रूर बताना, जो भी आपको इनमें पसंद आएगा। एंड एक मैंने लिए थे ये देखिए, ये पिंक कलर में है और ये दो हैं, ये मैंने लिए नहीं, हाँ ये मुझे शिल्पी ने गिफ्ट किए थे, तो ऐसे ही दो उसके पास हैं एंड ये दो जो है उसने मुझे दिए, तो बहुत प्यारे लग रहे हैं वाले, देखिए।
और ये भी डेली यूज़ के नहीं है, क्योंकि आपको पता ही है कि नग वाले चीज़ें यूज़ करो ना डेली तो आटा वाटा गूंदना होता है, तो उसमें जो है निकल ही जाते हैं। एक ये लिए थे मैंने, इनका एक शायद टूट भी गया है। और ये डेली के लिए लिए थे मैंने क्योंकि ये काफ़ी लाइट है इनका वेट, लेकिन बस प्रॉब्लम ये है कि इनमें भी नग है, तो इस वजह से जो है ना मैं इन्हें डेली नहीं पहन पाती हूँ। तो ये होता है कि कभी कभी आपके पास नहीं होती है चूड़ियाँ पहनने के लिए। तो एक जो है ना मैंने ये लिया था, ये आपने देखा होगा, ये मैं पहन के भी रखती हूँ। ये देखिए ऐसे ऐसे मेरे पास दो और हैं। तो ये गोल्ड नहीं है, ये डेली यूज़ के लिए बहुत अच्छे, पर इनका कलर भी नहीं उतरता है। और ये भी मुझे शिल्पी ने गिफ्ट किए थे, इसी तरीके के 8 थे उसके पास, जिसमें से 4 उसने मुझे दे दिए थे एंड 4 उसने खुद रखे। तो ये एक मैंने अपने हाथ को उतार के आपको दिखाया, ये देखिए बहुत अच्छे लगते हैं मुझे ये। एंड मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने अपने लिए पायल भी खरीदी थी, मेरी फेवरेट पायल, लेकिन उसके साथ कुछ ट्रेजिडी हो गई है कल ही। ये देखिए, ये मैंने पायल खरीदी थी, ये पायल है काले मोतियों वाली पायल आजकल चली हुई है। और इसमें मैंने सिर्फ एक ही घुंघरू लगाया था और ये बहुत सुंदर भी लगती थी पैर में पहनने के लिए। तो इसका एक जो है ना कल वेदांश ने तोड़ दिया, मैंने पहन के रखा था और वेदांश आया और उसने एकदम से ऐसे करके इसको खींचा और वो टूट गई। तो वो मैंने रखी हुई है बनवाने के लिए। तो ये इस तरीके की पायल जो है, ये चांदी की पायल है, इसमें जो बीच में लगी है ना ये चांदी है और बाकी ये जो है काले मोती है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। तो ये बहुत सुंदर लगती है पहन के, बहुत ही प्यारी लगती है और एक अलग सा ही लुक आता है इसको पहनने के बाद। और ये ज़्यादा बजती भी नहीं है, जैसे छन छन नहीं करती है ज़्यादा। तो ये भी मैंने ख़रीदा था, तो ये वेदांश ने जो है कल तोड़ दी है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ जो मुझे शिल्पी ने गिफ्ट किया था। तो आपने देखा होगा कि मैंने वंशिका के बर्थडे व्लॉग में ग्रीन कलर का सूट पहना है। अगर आपने नहीं देखा तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, अभी मैंने इसे प्रेस नहीं की हुई है क्योंकि कहीं जाना नहीं हो पा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि मैं आई, मैंने वॉश करके एज it is रख दिया। तो ये ग्रीन कलर का प्लेन सूट है, ये फ्रॉक सूट है एंड इसके नीचे जो है ना प्लाजो है। तो कुछ इस तरीके का है ये, मतलब पूरा फ्रॉक सूट भी नहीं है, हल्का सा उस शेप में होता है ना, ये वही है। तो ये शिल्पी ने मुझे गिफ्ट किया था रक्षाबंधन में एंड इसके साथ ये वाला दुपट्टा था, ये वाला देखिए। और ये मैंने पहना था अपने वीडियो में, आपने देखा होगा वंशिका के बर्थडे वाला व्लॉग, तो उसमें मैंने यही वाला सूट पहना था। तो ये शिल्पी ने मुझे गिफ्ट किया था। एंड उसके बाद मैंने एक और इसी तरीके का वन पीस होता है ना, वो लिया था गाउन। तो उसको मतलब आप चाहो तो जीन्स के साथ भी कैरी कर सकते हो, लेगिंग के साथ भी, या ऐसे भी आप पहन सकते हो। तो ये देखिए, इसमें भी पर प्रेस नहीं हो अभी की हुई है मैंने, तो अभी बिल्कुल इसका कपड़ा जो है ना ऐसे बिल्कुल मुरझा गया है। तो इसको प्रेस करके कभी पहनूंगी तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। ये मुझे बहुत पसंद है पर्सनली, ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि पहनने के बाद ना बिल्कुल भी मतलब इसमें गर्मी नहीं लगती है। कॉटन है ये और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये जो दोनों सूट है ना, ये मीशो से उसने ऑर्डर करवाए थे। तो मतलब एक का मैंने पेमेंट किया था एंड ये वाला तो गिफ्ट शिल्पी ने मुझे दिया था, लेकिन आए दोनों मीशो से हैं, मीशो के थ्रू आए हैं। तो मीशो से अगर किसी को कपड़े लेने हैं ना तो अच्छे कपड़े वो लोग वहाँ से मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि वहाँ से ख़राब कपड़ा मिलता है, कपड़े बहुत अच्छे मिलते हैं मीशो से। एंड मैं तो खुद मैंने देख लिया है अपने आप लेकर, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो बस ये कुछ गिफ्ट्स थे जो कि मैं हरिद्वार से लेकर आई थी। और कि मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था कि दी वंशिका के बर्थडे में वंशिका को क्या क्या गिफ्ट्स मिले, तो मैं आपको बता दूं कि वंशिका को वही टॉयज़ वगैरह ज़्यादा मिले थे, तो वो तो उसने तोड़ वोड़ दिया अभी। और कुछ उसको ड्रेस भी मिली थी जो उसकी मौसी की तरफ से उसको ड्रेस वगैरह मिली थी, उसकी बर्थडे ड्रेस जो उसने पहनी थी ना वही थी। और बाकी का जो भी था वो मतलब कैश वगैरह मम्मी ने दिया था एंड भाई ने भी, तो वो सब उन्होंने गिफ्ट नहीं दिए, उन्होंने डायरेक्ट कैश दिया था कि चलो जो भी मन हो वो ले लेना। तो ये सारी चीज़ें थी जो मैं हरिद्वार से जो है ना लेकर आई थी। और कैसी लगी आप लोगों को मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो वीडियो हो गया है काफ़ी लंबा और अपने आज के ब्लॉग का एंड मैं यहीं पर करती हूँ। तो बस इतना था मेरा आज का ब्लॉग, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। एंड वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक ले bye and take care.